Friends, मैं हूं शरद, हमारा YouTube channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी जो एक CPVC pipe का साथ है, जो हमारा पाइप को टी जॉइंट होता है, जहाँ पे जो वो पाइपलाइन का कनेक्ट होता है, फ्रेंड्स वहाँ पे एक लीकेज हो रहा है, कंटिन्यू पानी ड्रिपिंग हो रहा है। कस्टमर का कंप्लेन था कि इस तरह का पानी कंटिन्यू ड्रिप हो रहा है। फ्रेंड्स, उसको चेक करेंगे क्या है, फिटिंग कहीं फट गया या CPVC का पाइप का जो पेस्ट लगा जाता है वो पेस्ट छोड़ दिया है, ज़्यादा पुराना होने के वजह से धूप में छोड़ भी सकता है, इसलिए उसको कैसे रीफिटिंग करेंगे। और रीफिटिंग करने का टाइम में खाली solvent लगा के ऐसे ही लगा दिया तो फिर भी निकल जाएगा, क्योंकि जो एक बार खोल जाता है वो पाइप का जो टॉप लेवल हार्ड हो जाता है, उसको कैसे करके उसको फिर रीफिटिंग करें तो हो जाएगा। इस वीडियो में आपको चलिए दिखाता हूँ। हमारा चैनल को फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। प्लम्बिंग रिलेटेड वीडियो अब हमारा चैनल में आगे आपको मिलता ही रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये टी का पास से पानी लीकेज हो रहा है, ये मेरे ख्याल से टी फट गया है या जो CPVC का पेस्ट दिया जाता है शायद ये पेस्ट छोड़ दिया है, जिसकी वजह से ये कंटिन्यू यहाँ पे ड्रिपिंग हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, कंटिन्यू ड्रिपिंग होके होके इस तरह का ग्रीन कलर का सब फंगस बैठ गया है और पानी अभी भी ड्रिप हो रहा है। फ्रेंड्स, इसको कैसे इसको रिपेयर करेंगे इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, पहले क्या करना है, ये पानी को बंद कर देना है। ये पानी बंद कर दिया तो आगे सप्लाई नहीं जाएगा और उसके पानी को थोड़ा ड्रेन आउट कर देना है ताकि पानी थोड़ा खाली हो जाएगा। अब फ्रेंड्स इसको उठा देंगे। ये टी एक्चुअली फटा नहीं है, टी अच्छा है लेकिन पेस्ट छोड़ दिया है। फ्रेंड्स, इसको क्या करना है, ऐसे देखिए ये टी डैमेज नहीं हुआ लेकिन ये पेस्ट छोड़ दिया है। फ्रेंड्स, इसको पहले निकालने के बाद इसको पहले पानी को थोड़ा ड्राई करना पड़ेगा। देखिए पानी आ रहा है, इसलिए पहले इसको सुखाना है। इसके लिए एक ड्राई कपड़ा ले लेना और इसको फिर थोड़ा साफ कर देना है पाइप को, जो पानी थोड़ा सूख जाएगा। फ्रेंड्स, अब क्या करना है, इसको थोड़ा ऐसे हटा देना है, पहले ऐसे हटा के रखना है। रख के फिर इसको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको एक आरी ब्लेड लेना या तो इमरी पेपर, जो स्क्रैच पेपर होता है तो इमरी पेपर लेना, इसको थोड़ा स्क्रैच करना है। इसी तरह का पाइप का चारों तरफ अगर स्क्रैच कर दोगे तो ये फिर क्या है, जब पेस्ट लगेगा ये पकड़ लेगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये एक बार पेस्ट अगर छूट जाता है ये पाइप का ऊपर लेवल हार्ड हो जाता है, जिसकी वजह से दोबारा पेस्ट अगर हम अब इसको लगा के पुश कर देंगे फिर थोड़े दिन के बाद निकल जाएगा। पानी का प्रेशर के हिसाब से जब पेस्ट बिल्कुल पकड़ेगा नहीं, इसलिए थोड़ा इसको स्क्रैच कर देना ऐसे ही। ये तो आरी ब्लेड से मैं कर रहा हूँ, चाहे तो आप इमरी पेपर में कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये आरी ब्लेड क्या है, हमेशा कभी भी हमारा पास रहता ही है, इसलिए इसमें ही स्क्रैच कर दीजिए। स्क्रब करने के बाद ये अच्छा से थोड़ा स्क्रब हो गया तो उसको थोड़ा फिर सुखाना है। फ्रेंड्स, चाहिए तो आपको थोड़ा सा ये जो जॉइंट निकला है आपको थोड़ा आगे पीछे कर देना है ताकि पानी गीला नहीं होना। इसको पूरा सुखाना है।
देखिए ये पूरा ड्राई होने के बाद फिर आपको पेस्ट करना है। गीला में पेस्ट ठीक से रुकेगा नहीं। फिर आपको क्या करना है, CPVC का पेस्ट को ऐसे चारों तरफ लगा देना है और इस तरफ जो है थोड़ा सा हमको कैसे भी लगाना पड़ेगा। फिर आपको क्या करना है, इसको उठा के पुश कर देना है और इसको थोड़ा ड्राई होने में छोड़ देना है। फिर से थोड़ा सा सूख गया तो फिर आपको पानी चालू कर देना है, ये पेस्ट पकड़ लेगा। इसी तरह का आप कभी भी CPVC का जॉइंट कहीं खुल जाता है, उसको एक बार खोलने के बाद आप थोड़ा सा उसको स्क्रब करो, ब्लेड से होने दो, इमरी पेपर में होने दो, जिसमें भी स्क्रब करके फिट करना। डायरेक्ट ऐसे ही थोड़ा पेस्ट लगा के फिट कर दिया तो वो फिर निकल जाएगा। अगर video आपको पसंद आया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करना तो ज़रूरी है। आज के लिए।